जब भी कुछ मीठा खाने का मन करे, ज़्यादा मेहनत न करने का मन करे, तो मेरे तरीके से बनाए सेवई फ्रूट कस्टर्ड की रेसिपी, जो बनाना बहुत आसान है, बहुत जल्दी बन के तैयार हो जाती है। आप इसे फटाफट बना के और खा सकते हैं। चलिए बिना देर के बनाना शुरू करते हैं। इस सेवई फ्रूट कस्टर्ड को बनाने के लिए यहाँ पे मैंने ले लिया है एक लीटर दूध। ये दूध मैंने पहले उबाल लिया था, फिर से इसे उबाल लेना है। तो इसके लिए यहाँ पे मैंने इसे गैस पे चढ़ा दिया है, लेकिन इसमें से हमें थोड़ा सा दूध निकाल लेना है। तो एक कटोरी में हम एक से डेढ़ कलछुल दूध निकाल लेंगे। अब सारे दूध में अच्छे से उबाल आने देते हैं। तो इसे इस तरीके से चलाते हुए दूध को उबाल लेना है, जिससे कि दूध अच्छे से उबल भी जाए और पक भी जाए। दूध में उबाल आने लगा है, हमें दो से तीन मिनट तक इसे और खौलने देना है। दो से तीन मिनट हो गए हैं दूध को उबलते हुए। अब हम इसमें डाल देंगे ये आधी कटोरी भुनी हुई सेवई है। यहाँ पे मेरे पास हमेशा भुनी हुई सेवई रहती है। अगर आपके पास कच्ची सेवई है तो उसे हल्का सा घी डाल के और भून ले, हल्का सा लाल होने तक। बहुत ही अच्छा सा फ्लेवर आएगा इसमें। अब इसे हमें कंटिन्यू चलाते हुए पकाना है। जब तक सेवई पक रही है तब तक हम एक काम और कर लेते हैं। जो हमने दूध निकाल के रखा है इसमें हम डाल देंगे एक चम्मच custard पाउडर। यहाँ पे मैंने वेनिला custard पाउडर लिया है, आप अपने टेस्ट के हिसाब से कोई भी custard पाउडर ले सकते हैं। खूब अच्छे से दूध में custard पाउडर को मिक्स कर देना है, जिससे कि कोई गुठलियाँ ना रहे, नहीं तो जब ये आप दूध में मिलाएंगे तो इसमें गुठलियाँ बनने लगेंगी। तो खूब अच्छे से इसे मिक्स कर लें। दूध में custard को मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब देखते हैं हमारी सेवई पक रही है। सो सेवई को पकते हुए भी तीन से चार मिनट हो गए हैं और सेवई जो है वो अच्छे से पक गई है। तो अब जो हमने custard में दूध मिक्स करके रख रखा है उसे हमें इसमें डालना है। तो एक बार हम इसे अच्छे से चला लेंगे, जिससे कि custard पाउडर तले में चिपका ना रहे। अब थोड़ा थोड़ा डालते जाएंगे और चलाते जाएंगे, थोड़ा डालेंगे चलाएंगे, थोड़ा डालेंगे चलाएंगे। इस तरीके से डालने पे क्या होगा कि custard जो है वो उसकी गुठलियाँ नहीं बनेगी गर्म दूध में। अब हमें दो मिनट और इसे अच्छे से पका लेना है, जिससे कि custard का जो कच्चापन है वो ख़त्म हो जाए। दो से तीन मिनट हो गए हैं custard पाउडर को पकाते हुए। अब हम इसमें डाल देते हैं एक चौथाई छोटा चम्मच इलायची पाउडर। साथ ही हम इसमें डाल देंगे थ्री फोर्थ कप चीनी। चीनी आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। अगर आप ज़्यादा मीठा पसंद करते हैं तो इतना डालें, नहीं अगर कम करते हैं तो आप आधी कप भी चीनी डाल सकते हैं। अच्छे से इसे मिक्स कर देंगे। अब हमें चीनी को सिर्फ घुलने तक पकाना है।
चीनी अच्छे से घुल गई है। अब हम यहाँ पे गैस को बंद कर देंगे और इसे ठंडा होने देंगे। जब ये ठंडा हो जाएगा तब हम आगे का प्रोसेस करेंगे। तो यहाँ पे custard को मैंने बाउल में ट्रांसफ़र कर लिया था और ये ठंडा भी हो गया है। तो अब हमें इसमें फ्रूट मिलाना है। तो फ्रूट मिलाने के लिए जिस समय आप खाना शुरू करें उसी समय आप इसमें सारे फल डालें, नहीं तो अगर आप पहले से डाल के रखेंगे तो आपका custard ख़राब हो जाएगा। तो एक बाउल में मैं इसे निकाल लेती हूँ। अब इसमें हम डाल लेंगे कटा हुआ सेब। सेब एकदम छोटे-छोटे टुकड़ों में काटना है। फल इसमें आप अपने हिसाब से मिला सकते हैं, लेकिन जो खट्टा फल होता है जैसे नारंगी वगैरह वो ना डालें, नहीं तो खीर जो है वो फट जाएगा। साथ ही हम इसमें डाल देंगे एक छोटा टुकड़ा केला का। अब हम इसमें डाल देते हैं थोड़े से अनार के दाने। तो ये हमारा सेवई फ्रूट कस्टर्ड बनके तैयार हो गया है। तो आप भी इसी तरीके से इस fruit custard को बनाएं और खाएं, बहुत टेस्टी लगता है और बहुत जल्दी बनके भी तैयार हो जाता है।